Idbi Bank Ka Self Cheque Kaise Bhare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में Sikho Hindi Me. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपका भी अकाउंट है IDBI bank में और आप इसमें से पैसे निकालना चाहते हैं चेक के द्वारा खुद अपने आप, तो आप कैसे निकाल सकते हैं दोस्तों, आइए जानते हैं। तो दोस्तों अगर आप अपना पैसा निकालना चाहते हैं चेक के द्वारा तो आपको भरना पड़ेगा सेल्फ चेक। तो सेल्फ चेक भरने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ये पे वाला जो ऑप्शन देख रहे हैं, जहाँ पे ये पे लिखा है, बिल्कुल जस्ट बगल में इसमें आपको यहाँ पे लिखना है सेल्फ। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको स्पेस नहीं छोड़ना है, इस तरीके से आपको सेल्फ लिख देना है, S E L F self, और फिर आपको यहाँ पे रुपीस लिख देना जितने पैसे आप निकालना चाहते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर लिख देते हैं फाइव थाउजेंड रुपीज़ ओनली। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके बाद आपको जस्ट बिल्कुल यहाँ पर इस तरीके से लाइन खींच देनी है और जो आप ये बाकी का स्पेस देख रहे हैं यहाँ पे आपको इस तरीके से लाइन खींच देनी है ताकि जो आपका ये अमाउंट है इसमें कोई छेड़छाड़ ना करे। फिर आपको यहाँ पर जो आपने अमाउंट भरा है उसी को अंक में लिख देना है इस तरीके से, और जस्ट बिल्कुल पास में से इस तरीके से एक लाइन बना देनी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने यहाँ पे अपना अमाउंट मेंशन कर दिया है, पाँच हज़ार रुपये यहाँ पे हमने भर दिए हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे वो डेट डाल देनी है जिस डेट में आप ये अमाउंट निकालेंगे। जैसे कि हम आज की यहाँ पे डेट डाल देते हैं आठ तारीख। तो दोस्तों अगर आठ तारीख है या नौ तारीख है या चार तारीख है, जो भी है, तो आपको उससे पहले ज़ीरो लगाना है यहाँ पर इस तरीके से। ज़ीरो लगाने के बाद आपको यहाँ पर जो भी डेट होगी वो डेट लिख देना। जैसे कि मैं लिख देता हूँ आठ तारीख चौथा महीना दो हज़ार इक्कीस। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने यहाँ पर ये डेट मेंशन कर दी है। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, एक चीज़ बहुत ध्यान रखने वाली जो है, इसमें आपको ओवर राइटिंग नहीं करनी है, डबल पेन नहीं चलाना कहीं पे भी, नहीं तो आपका ये चेक जो है रिजेक्ट भी हो सकता है। तो दोस्तों जैसे कि आप ये देख सकते हैं आपने ये सेल्फ चेक भरा है। ये जो सेल्फ चेक है अगर किसी अदर पर्सन के हाथ में भी लगता है तो ये अमाउंट उसको भी मिल सकता है, वो भी ये कैश करा सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है या धारक को और बेरियर, तो मतलब अगर कोई और भी ये लेके जाएगा तो उसको भी कैश मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि ये सिर्फ अमाउंट आपको ही मिले, आपके अलावा कोई और ना निकाले, तो आपका ये ऑप्शन है आप इसको काट दीजिएगा। जब आप इसको काट देंगे तो आपके अलावा इस चेक को कोई और कैश नहीं करा सकेगा। फिर आपको फ्रेंड्स यहाँ पे जो आप ये पोर्शन देख रहे हैं, इस पोर्शन में आपको अपने सिग्नेचर कर देने हैं जो भी आपके बैंक अकाउंट में है। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर हिंदी में है तो हिंदी में साइन कीजिएगा और इंग्लिश में है तो आप इंग्लिश में ही साइन कीजिएगा। तो हम यहाँ पे साइन कर देते हैं फ्रेंड्स इस तरीके से, यहाँ हमने साइन कर दिया है। और फ्रेंड्स आप ऊपर जब देखेंगे तो ये valid for three months only, तो ये लिखा हुआ है इस पर कि आपको ये चेक है वो थ्री मंथ्स के लिए वैलिड रहेगा, उसके बाद ये वैलिड नहीं होगा। अब आपको अपने चेक के बैक साइड पर आ जाना है फ्रेंड्स इस तरीके से। यहाँ पे दोस्तों आपको अपने दो साइन कर देने हैं जो आपके बैंक अकाउंट में है इस तरीके से, और यहाँ पे आपको अपना एक मोबाइल नंबर मेंशन कर देना है।
तो दोस्तों इस तरीके से हमने अपना चेक पूरी तरीके से फिल कर लिया है। अब हम इसको कैश करा सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ को लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.